Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको ना बहुत ही स्टाइलिश पोटली बैग बनाकर दिखाऊंगी, वो भी 1 पीस में, बिना कॉर्नर कट किए और बिना किसी एक्स्ट्रा मेहनत के। यहाँ पर देखिए मैंने मेन फैब्रिक, फोम शीट और लाइनिंग लिया है। लंबाई में एक पीस लिया है, रेक्टेंगल पीस है, सिर्फ एक रेक्टेंगल पीस से बनना है।
फ्रेंड्स,
इससे पहले मैंने बनाया था पिरामिड स्टाइल पोटली बैग, उसको मैंने टोटल 5 पीसेस में बनाया था, 4 ट्रायंगल और 1 स्क्वायर पीस में। और ये वाला जो बनेगा ना, ये सिर्फ एक रेक्टेंगल पीस में बनना है। बहुत ही अच्छा यूनिक तरीका है, सिंपल है, इसे कोई भी बना लेगा। तो प्लीज़ फ्रेंड इसको ना बिना स्किप करे आप देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर मैंने 1 पीस लिया है सिर्फ। पहले हम क्विल्ट कर लेंगे, तो थोड़ा सा कपड़ा ना मैं बढ़ाकर ही लेती हूँ, ताकि जितना भी क्विल्ट वगैरह करें, जितना भी खींचे, वो सब एक्स्ट्रा में चला जाए। कट करने पे फाइनल हमारे पास वो मेजरमेंट आ जाए। तो यहाँ पे पहले लंबाई में सिलाई लगा के हम क्विल्ट कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको इसका फाइनल साइज़ बताती हूँ। तो देखिए ऐसे इसकी लेंथ है 16 इंच और ऐसे विड्थ है इसकी 8 इंच। जस्ट हमें इसका डबल लेना है। जो भी आप रेक्टेंगल पीस से बना रहे हैं साइज़ में ना, इसका डबल कर लीजिएगा लेंथ। अब विड्थ वाले पार्ट पे हमें जिप को अटैच करना है। जिप की सीधी साइड नीचे की तरफ रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लग गई। अब कपड़े की पट्टी लेंगे, किनारे किनारे यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे। पट्टी की सीधी साइड नीचे की तरफ रखना है, इससे जिप हमारी अच्छे से फिनिश हो जाती है। पट्टी को पीछे की तरफ पुश कर देंगे। जिप के ऊपर लगा लेंगे हम टॉप स्टिच। टॉप स्टिच लग गया। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करना है और सिलाई लगा लेना है। सिलाई लग गई। एक्स्ट्रा कट कर लेते हैं। अब देखिए दूसरे साइड को ना हमें उठा लेना है और इसके ऊपर रख लेना है ऐसे, क्योंकि जिप को हमें खोलना होगा। तो मैं ऐसे ही स्टिच कर लेती हूँ ना, जिप एक बराबर आती है। जिप को स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद आप इसको खोल लीजिएगा। तो जब भी अलग-अलग जिप लगाते हैं ना, आप ऐसे ही लगाया करिए। इसके बाद पट्टी से हम इसको फिनिश कर लेंगे, जैसे पहले वाले को किया था, पहली साइड को। टॉप स्टिच लगाना है। टॉप स्टिच लग गई। अब इसके बाद पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके एक और सिलाई लगा लीजिए। सिलाई लग गई। अब देखिए इस तरीके से है ना, इसमें हम डालेंगे रनर। ऐड हो गया। इसके बाद अब क्या करना है, देखिए जब भी ना इस तरीके से हम पीस में रनर ऐड करते पलटते हैं ना, तो क्या होता है, हमारी जिप खुल जाती है। जब ऐसे पलटते हैं तो जिप पे हमारे प्रेशर आता है, जिप हमारी खुल जाती है। फिर से हमें तामझाम करना रहता है रनर डालने का। छोटी सी एक सिलाई लगा लिया करिए, छोटी सी टिप है पर आपको बहुत काम आएगी। जो बिगनर्स हैं या जिनको ये दिक्कत आती है ना बार बार रनर डालने वाली, तो एक बार यहाँ पे सिलाई लगा लिया करिए। अब आपकी जो रनर है ना निकलेगा नहीं जब आप इसको पलटेंगे। अब तो देखिए अब इसको ना आप जल्दबाजी में भी पलटेंगे फटाफट से तो भी आपका रनर जो है निकलेगा नहीं, क्योंकि सिलाई लग चुकी है, तो दोनों साइड हमारा लॉक हो चुका है। छोटी सी टिप है पर बहुत काम आएगी, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। जब भी आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो ऐसे कर सकते हैं। रनर ऐड हो चुका है। अब देखिए जिप को हम ना बिल्कुल टॉप पे ले आएंगे। इस तरीके से फ्लैट कर लीजिए। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई लगा लेंगे।
सिलाई लग गई। एक सिलाई इस साइड लगाना है, यहाँ से यहाँ तक। दूसरी सिलाई दूसरे साइड कैसे लगाना है, देखिए यहाँ पे पहले हम निशान लगा लेते हैं जिप के जस्ट सामने। ये निशान लग गया। अब इस निशान को ना हम जिप पे मिला लेंगे ऐसे। आप पिन लगा सकते हैं या फिर डायरेक्ट सिलाई कर सकते हैं। इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। जिप को अच्छे से मिला लीजिएगा, निशान जहाँ पे लगाया है, और सिलाई लगा लीजिएगा। ये मैंने सिलाई लगा लिया। सिलाई लगाने के बाद अब आपको लूप लगाना है। तो इस तरीके से एक बार पलट के आप अंदाज़ा ले लीजिएगा कि आपकी ना ज़िप की जो ओपनिंग है वो नीचे की तरफ हो रही है और क्लोजिंग ऊपर की तरफ, मतलब ज़िप हमारी जो है ना ऊपर की तरफ बंद होना चाहिए, लॉक होना चाहिए ऊपर की तरफ। ऐसे ये देखिए ऊपर के डायरेक्शन में जा रहा है बंद होते हुए। बस यहीं पे हमें लूप लगाना है। तो ज़िप को देख लीजिएगा, जहाँ हमारी ऊपर की तरफ ज़िप जाएगी ना, बस वहीं पे हमें लूप लगाना रहेगा। तो मैं दिखाने के लिए थोड़ी सिलाई लगा ली हूँ, यहाँ पे थोड़ी सिलाई खोलना है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं डोरी दिखा रही हूँ आपको, यहाँ पे ये है मेरा 13.5 इंच, इतना ही लीजिएगा, इससे ज़्यादा मत लीजिएगा। ये हमारा इस तरीके से हाथों में आना चाहिए, थोड़ा सा लूज़ रहेगा ना, जैसे आप कहीं पार्टी वगैरह में जाते हैं तो ऊपर की तरफ आप लूप लगाएंगे। तो लूप लगाने के बाद जब मैंने लूप लगा लिया था ना, उसके बाद मुझे ये मिला, जो मेरा गोल्डन वायर था ये खो गया था। अब इसमें मैंने डाल लिया है पर्ल। इसी तरीके से आप डाल लीजिएगा, ये ईजिली देखिए हमारे बीड्स में चले जाते हैं आराम से, सुई की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसको मैं इसमें लगा लूँगी, इस तरीके से अंदाज़ा ले लीजिएगा। और जहाँ पे सिलाई खोली है बढ़ाकर ही कट करना है आपको। जहाँ पर मैंने सिलाई थोड़ी सी खोल ली है जिप के पास, इस पर हमें स्टिच करना है। जैसे स्टिच करते हैं ना, सीधी साइड आपस की तरफ करते हुए यहाँ पे इस तरीके से रख लेना है टॉप पे। अच्छे से लॉक करते हुए हम सिलाई लगा के पक्का कर लेंगे ताकि ये खुले ना। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से लॉक कर लिया है। लॉक करने के बाद जितना भी आपको गोल्डन वाला वायर दिख रहा है ना, इसे क्या करेंगे, अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ मैंने डबल फोल्ड कर लिया है, एक बार पास से दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से, तो कट मत करिएगा, इसी में अच्छे से सिलाई करके लॉक कर लीजिएगा, तो और भी अच्छे से ये पक्का हो जाएगा, कभी खुलेगा नहीं। अब स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश करना है। तो मैंने स्ट्रेट पट्टी लगा ली थी, उसके बाद मुझे ये जो मेरे पर्ल्स थे ना, ये मुझे मिले हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने कर लिया है। अब जो दो रफ साइड था ना, इसमें हमें स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश करना है। सवा इंच की पट्टी ली है, पट्टी को ऊपर से फोल्ड कर लिया है, सिलाई लगा लेंगे। नीचे की तरफ आएंगे तो पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे, सिलाई लग गई। अब इसको डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करके हम पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। जब नीचे की तरफ आएंगे तो वहाँ भी कपड़ा एक्स्ट्रा है, उसे अंदर की तरफ फोल्ड करना है और सिलाई लगाना है। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे रफ साइड फिनिश हो चुके हैं, स्ट्रेट पट्टी लग चुकी। अब देखिए इस साइड जो हमारा रफ है ना, यहाँ भी हमको ऐसे ही करना है। तो दोनों साइड स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को मैंने फिनिश कर लिया है। अब जिप वाले साइड से हम इसको ओपन कर लेते हैं। देखिए दोनों साइड फिनिश हो चुका है।
ये हमारा लूप आ गया हैंडल जो हमें हाथ में अपने हैंग करना है। तो ये हमारा बहुत ही प्यारा पोटली बैग बन गया है। और इसका जो रनर है उसमें मैंने टेसल लगा लिया है। बहुत ही प्यारा बना है 1 पीस में, बिना तामझाम, बिना कॉर्नर कट किए। अब इसके बाद ना नीचे की तरफ जो बेस है ट्रायंगल में उसके सेंटर में हमें लगाना है। तो एक टेसल रखा था मेरे पास, तो सिंपल लग रहा था बहुत, तो मैंने यहाँ पे 2-4 जो है ना पर्ल्स ऐड कर लिए हैं। बिल्कुल सेंटर में हमें अच्छे से नॉट लगा लेना है ताकि ये खुले ना, तो इसका लुक अच्छा हो जाएगा काफ़ी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ईजी तरीका है इस पोटली बैग को बनाने का। और ये है इसका फाइनल लुक। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, यूनिक लग रहा है। और फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात है ये 1 पीस में बना है बिना किसी तामझाम के। सिंपल तरीका है, बस थोड़ी थोड़ी चेंजमेंट करके हम इसको इतना खूबसूरत बना सकते हैं। तो देखिए पोटली बैग बनाना बहुत आसान है। आप इसमें अपना सेलफोन रख सकते हैं, छोटा सा पर्स उसमें पैसे रख के तब रखिएगा तो बिखरा बिखरा सा नहीं रहेगा, सेफ रहेगा। और शादी पार्टी में हमें वैसे भी हाथ में ही लेना रहता है पोटली बैग। तो देखिए ये मैंने बनाया था पिरामिड स्टाइल जो पिंक वाला है, इस, इसको मैंने टोटल 5 पीसेस से बनाया था। 4 ट्रायंगल पीस था और 1 मेरा स्क्वायर पीस था। तो ये बहुत ही ईजी तरीका है इसको भी बनाने का। इसका अलग थोड़ा लुक आ जाता है, लगभग पैटर्न वैसा ही रहता है देखने में, पर इसको बनाने का तरीका अलग है। ये 5 पीसेस से बना है और ब्लैक वाला जो है सिंगल पीस से बना है, सिंगल एक रेक्टेंगल पीस से बना है। तो इतना ईजी तरीका है। इस तरीके के बैग बना के ना आप शादी पार्टी में ट्राई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। और अगर पिंक वाला जो आप पिरामिड स्टाइल बैग देख रहे हैं ना, इसको आपको देखना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पोटली बैग बनाने का बहुत ही सिंपल यूनिक तरीका है। ब्लैक वाला तो सुपर ईजी है, आप इसको आराम से बना लेंगे। और जो ये पिरामिड स्टाइल है इसको थोड़ा सा मेहनत लगेगी आपको मेजरमेंट लेने के, पीसेस रेडी करने के, उसका भी मैंने बहुत सिंपल तरीका बताया है बनाने का, टिप्स और ट्रिक्स के साथ बताती हूँ, एक एक चीज़ आपको क्लियर हो जाती है। और मैं ना इस पिंक वाला जो पिरामिड बैग है इसका जो हैंडल है ना इसको चेंज करूँगी, सेम ब्लैक वाले की तरीके कर लूँगी। पर्ल्स मेरे खो गए थे, तो आप इसी तरीके से इस बैग का हैंडल भी चेंज करके बना सकते हैं। आई होप मेरा आइडिया आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.